Bihar board से जो September वाला आपके मासिक परीक्षा का आयोजन हो रहा है तो उसमें क्लास इलेवेंथ के Arts स्ट्रीम के छात्र छात्राओं का जो Economics का पेपर है तीस के दिन ऑफिशियल रूटीन के अनुसार मैं बता रहा हूं प्रथम पाली में, तो उसका यहाँ पे ओरिजिनल question paper है Economics के इलेवेंथ का Arts स्ट्रीम का। अब हम लोग चर्चा करेंगे कि देखेंगे किस रूप में प्रश्न आया है, ऑब्जेक्टिव का सही उत्तर क्या होगा और सब्जेक्टिव प्रश्न का उत्तर आपको कैसे लिखना है। अर्थात अगर आपका Economics का एग्जाम है तो आपके लिए ओरिजिनल question paper आपके सामने पूरा आपको तैयारी करके जाना है। चलिए शुरू करते हैं। तो ये किनके लिए है, तो यहाँ पे देखिए क्लास इलेवेंथ का जो monthly exam चल रहा है September वाला, उसमें Economics अर्थशास्त्र का Arts का पेपर है, सब्जेक्ट कोड जिनका तीन सौ छब्बीस है। एग्जाम इसका कब है, तो मैं ऑफिशियल काफी स्कूल कॉलेज में अब इधर उधर भी एग्जाम हो रहा है, लेकिन मैं ऑफिशियल रूटीन के अनुसार आपको बताऊं तो तीस के दिन इसका एग्जाम होगा और फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है, इलेवेंथ का है, आप यहां पे देख लीजिए पचास मार्क्स का एग्जाम हो रहा है। आइए समझते हैं ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर। तो ऑब्जेक्टिव प्रश्न का उत्तर यहां पे देखिए एक से तीस तक ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे गए, पच्चीस बनाना है, लेकिन पूरा मैं तीस में तीस का सही उत्तर मैं आपको बता दे रहा हूं। और हूबहू ओरिजिनल question paper में इसको पीडीएफ के रूप में कन्वर्ट कर देता हूं, क्योंकि आप जानते हैं कि यहाँ पे स्मार्ट बोर्ड पे क्या होता है कि जो पिक्चर आप खींच के जो छात्र छात्राएं भेजते हैं उसका क्वालिटी अच्छा नहीं रहता है, तो इस पर आप कीजिएगा तो फाट जाएगा, आपको दिखाई ही नहीं देगा, हाई क्वालिटी में नहीं रहता, इसीलिए। लेकिन सेम प्रश्न है, हूबहू प्रश्न है, ऐसे आप जानते हैं कि सभी विषय का प्रश्न में से कोई भी इधर उधर नहीं होता है, तो ये सेम प्रश्न है, ठीक है, आपको थोड़ा भी जीरो परसेंट भी संदेह नहीं रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक एक प्रश्न का उत्तर देंगे और आपको अगर मालूम होगा तो एक एक प्रश्न का उत्तर दीजिएगा, नहीं मालूम होगा तो याद करते चलिएगा। यहां पे पहला प्रश्न क्या करा है कि अर्थशास्त्र क्या है, what is Economics. तो Economics को हम लोग विज्ञान कहते हैं, ठीक है, साइंस कहते हैं कि एक सोशल साइंस है, अर्थात कि सामाजिक विज्ञान है Economics, ठीक है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। आर्थिक प्रणाली कितने प्रकार के होते हैं, how many types of economic system are there. तो आर्थिक प्रणाली गुरुजी तीन प्रकार के होते हैं, याद रखेंगे, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा दूसरे नंबर प्रश्न का, जो टेंथ में भी आप पढ़े होंगे आर्थिक प्रणाली, पूंजीवाद वाला प्रणाली, समाजवाद वाले, समाजवाद वाला एक अलग होता है, मिश्रित वाला अलग होता है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। उपयोगिता का सृजन क्या कहलाता है, उपयोगिता का सृजन क्या कहलाता है, उपयोगिता का सृजन क्या कहलाता है, यही तो है प्रोडक्शन, बिल्कुल सही, उत्पादन, ऑप्शन सी तीसरे नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए, भारतीय अर्थव्यवस्था है, भारतीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार की अर्थव्यवस्था है आपसे पूछा गया है, तो विकासशील देश है, हम लोग जानते हैं विकासशील अर्थव्यवस्था है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी चौथे नंबर प्रश्न का सही उत्तर है। पांच नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, सांख्यिकी के जनक कौन है, तो कार्ल पियर्सन। कार्ल पियर्सन को सांख्यिकी का जनक कहा जाता है। और भारत में तो पीसी महालनोबिस का, वही प्रश्न पूछे भारत में तो पीसी महालनोबिस, लेकिन पूरे संपूर्ण संसार की बात हो रहा है तो यहां पे पांच का सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। चलिए आगे बढ़ेंगे, यहां पे छठा नंबर प्रश्न देखिएगा, थोड़ा सा यहां पे प्रिंटिंग मिस्टेक था, ठीक है। यहां पे कह रहा है कि आर्थिक प्रणाली कितने एक प्रश्न क्या था छठा पर कि सांख्यिकी अध्ययन का प्रथम चरण क्या है, ठीक है, ये थोड़ा सा टाइपिंग करने में मिस्टेक होता है, बट हूबहू ओरिजिनल question paper मैं आपको बता रहा हूं, आपको टेंशन नहीं लेना है कि सांख्यिकी अध्ययन का प्रथम चरण कौन सा है, ये प्रश्न था छठे नंबर पे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, आंकड़ों का एकत्र करना जो है इसका प्रथम चरण होता है। सात नंबर पर प्रश्न पूछा गया था कि सांख्यिकी क्या है, सांख्यिकी क्या है, तो सांख्यिकी जो एक संख्यात्मक आंकड़ा होता है, तो ऑप्शन सी। तो याद रखेंगे छठा का ऑप्शन डी होगा और सात का ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आग, आगे सभी प्रश्न क्रम से है। आठ नंबर प्रश्न है, सूचकांक मदद करता है, सूचकांक किस चीज में मदद करता है आपसे प्रश्न पूछा गया है, तो सही उत्तर है कि प्रवृत्ति के अध्ययन में, मूल्य के गिरने में, नीति के, बिल्कुल सही ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। नौ नंबर प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन पे ए रहा, कह रहा है आपसे कि आंकड़ों की प्रस्तुतिकरण का पहला चरण क्या होता है। तो आंकड़ों के जब कहीं पे भी आंकड़ा प्रस्तुत करने जाएंगे तो उसका पहला चरण क्या होगा, पहले आप आंकड़ा को कैटेगराइज्ड करेंगे, वर्गीकरण करेंगे, फिर उसको सारणी के रूप में टेबुलेशन उसका करेंगे, तभी आप प्रस्तुत कर सकते हैं कहीं पे। तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा आपके नौ नंबर प्रश्न का। चलिए आगे बढ़ते हैं, दस नंबर प्रश्न कह रहे हैं आपसे कि निम्न में से कौन सी एक आर्थिक गतिविधि है, इसमें से कौन एक आर्थिक गतिविधि है, तो उत्पादन है, उपभोग है, वितरण है, यही तो अर्थव्यवस्था में पढ़ते हैं, उत्पादन, उपभोग, वितरण का अध्ययन करते हैं, तो सभी है, तो ऑप्शन डी। कह रहे सबसे पहले किसने माइक्रो शब्द का प्रयोग किया, माइक्रो शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था, तो रेगनर फ्रीस के द्वारा। याद रखेंगे ऑप्शन डी ग्यारह का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। अर्थशास्त्र का पिता करे फादर ऑफ Economics कौन है, तो ये तो एडम स्मिथ है, कहां पे है, ऑप्शन सी पे, तो बारह का ऑप्शन सी ध्यान से समझते चलेंगे। इंदिरा आवास योजना के द्वारा गरीबों के लिए क्या उपलब्ध कराया गया है, पक्का मकान, याद रखेंगे ऑप्शन ए इसका भी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए चौदह नंबर प्रश्न है, छोटे किसान किससे कर्ज लेते हैं, जल्दी जल्दी हम लोग आंसर की बता दे रहे हैं। छोटे किसान किससे किससे कर्ज लेते हैं, तो साहूकार से, ऑप्शन ए सही उत्तर चौदह का आपको एग्जाम में करके जाना है। पंद्रह नंबर पे आपके September वाला, आपके September वाले monthly exam में Arts 11th के मतलब कि Economics में प्रश्न पूछा गया है, महिलाओं की तुलना में पुरुष की साक्षरता दर, देखिए कितना बहुआ टाइप प्रश्न है, क्या है, कम है, ठीक है, कम है, ऑप्शन बी। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब प्रारंभ हुई थी, जल्दी से बता देंगे, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब प्रारंभ हुई थी आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है, तो सोलह नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा जल्दी से बताएंगे, दो हज़ार। सन दो हज़ार में राष्ट्रीय जनसंख्या नीति शुरू हुआ था। गरीबी रेखा का आकलन किसके द्वारा किया जाता है, तो एनएसएसओ जो संस्था है उसी के द्वारा, राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन जो है इसी के द्वारा किया जाता है, तो ऑप्शन बी का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अठारह नंबर प्रश्न कह रहे हैं आपसे कि संबंधित ग्रामीण विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था, तो संबंधित ग्रामीण विकास कार्यक्रम है वो कब प्रारंभ हुआ था प्रश्न पूछ रहा है, तो अठारह का सही उत्तर उन्नीस में, तो ऑप्शन ए। कह रहा है जब उपलब्ध संसाधन जनसंख्या के सापेक्ष हो तो उसे क्या कहेंगे? जब मान लीजिए जितना संसाधन उतना जनसंख्या, तो वही तो है आदर्श जनसंख्या, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न 20 नंबर प्रश्न काफी शानदार है। कह रहा है गरीबी उन्मूलन किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था? मतलब किस पंचवर्षीय योजना में लक्ष्य रखा गया था कि गरीबी को दूर किया जाएगा? 20 नंबर प्रश्न आपसे यही पूछा गया है, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन बी देख लीजिए, पांचवीं पंचवर्षीय योजना। आगे बढ़ते हैं, भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य, तो ये तो बउआ टाइप प्रश्न हो गया, उत्तर प्रदेश है, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं, अब आप आपके सामने है 22 नंबर प्रश्न। कह रहा है महात्मा गांधी का नाम किस योजना में जोड़ा गया है? तो मनरेगा में, पहले था नरेगा, अब हो गया महात्मा गांधी जोड़कर मनरेगा, तो ऑप्शन सी 22 का सही उत्तर है। काम के बदले अनाज कार्यक्रम कितना जिले में लागू किया गया था? तो लगभग 150 जिलों में लागू किया गया था, तो 23 का सही उत्तर 150 देख लीजिए किस ऑप्शन पे दिया गया है, तो यहां पे देखेंगे तो ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कि मनरेगा कब प्रारंभ हुआ, जल्दी से बता देंगे। मनरेगा जो है, जो नरेगा मनरेगा, वो कब शुरू हुआ था, यही प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तो 2006 में, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। गरीबी के निदान के लिए गैर सरकारी प्रयास कौन है? गरीबी के निदान के लिए गैर सरकारी प्रयास हम लोग सब्जेक्टिव में पढ़ते हैं तो सब लिखते हैं, स्वरोजगार भी है, सामूहिक खेती भी है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम भी है, स्वयं सहायता समूह भी है, ठीक है। तो ध्यान से तो कोई ऑप्शन इसमें से जो मतलब कि सभी ऑप्शन सही लग रहा है, लेकिन मुख्य अगर हम लोग मुख्य मतलब कि प्रयास माने तो स्वरोजगार हो जाएगा ऑप्शन है, ठीक है। बाकी सभी ऑप्शन सही है, ध्यान से आप देख पा रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं, छब्बीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन खाद्यान्न के स्रोत हैं? तो खाद्यान्न के स्रोत सभी है, गहन खेती, आयात नीति, भंडारण नीति सभी है, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। सरकारी अनाज का भंडारण कहां होता है? तो ये होता है एफसीआई भारतीय खाद्य निगम में, तो ऑप्शन ए सही उत्तर है 27 नंबर प्रश्न का। एफसीआई क्या करती है? हर जगह बफर स्टॉक खोलती है, वहीं पे अनाज का भंडारण होता है। गरीबी रेखा के नीचे रहना किसका सूचक है? गरीबी का सूचक है, बीपीएल में है, तो यहाँ पे आपका गरीबी रेखा के नीचे मतलब गरीब है। उनतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि भारत में जन जनगणना कितने वर्षों पे होती है? तो आप जानते हैं दस वर्ष पे, तो ऑप्शन बी। खाद्य सुरक्षा से तात्पर्य है, तो खाद्य सुरक्षा से तात्पर्य क्या है? खाद्यान्न की उपलब्धता हो, खरीद की क्षमता हो, खाद्यान्न की पहुंच हो, बिल्कुल ऑप्शन डी। तो 30 में 30 का मैं सही उत्तर आपको बता दिया। आपके क्लास इलेवेंथ के Economics का विषय कोड 326 पेपर का, इसमें बता देता हूं कि इसका सब्जेक्टिव प्रश्न का उत्तर कैसे आप डाउनलोड करेंगे ताकि ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों आपका कंप्लीट हो गया। यहाँ से सीख लीजिएगा। ये समझिए आपका मोबाइल फोन है, आपको क्या करना है, अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए, गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम इस तरह A r carrier point आपको टाइप करना है और सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने रिजल्ट आएगा और यहाँ पे देखिए A R carrier point dot com website, ध्यान से देख लीजिएगा, स्पेलिंग सही से टाइप कीजिएगा, चैनल का नाम टाइप करके सर्च कीजिएगा। यहाँ पे इस तरह A R carrier point dot com website सबसे ऊपर आएगा। सिंपल सा आपको इस पोस्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए A R carrier point dot com website इस रूप में ओपन हो जाएगा। नीचे की तरफ बढ़िएगा, अपने को चलना है क्लास इलेवेंथ में, ठीक है। नीचे की तरफ आएंगे तो देखिए इलेवेंथ आ जाएगा और इलेवेंथ में यहाँ पे भी आप पढ़ पढ़ के अपना खोज कर डाउनलोड कर सकते हैं सभी विषय का, या सीधे सभी विषय का आपका चाहिए तो सबसे ऊपर देखिएगा eleventh monthly September exam all subject question answer. तो यहाँ पे सबसे ऊपर जो पोस्ट है इलेवेंथ वाले सेक्शन में सबसे ऊपर, सिंपल सा आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, इलेवेंथ एग्जाम के बारे में एक एक जानकारी देखिए, आर्ट्स साइंस कॉमर्स सभी विषय का question paper है। अपने को आर्ट्स से मतलब है तो नीचे की तरफ बढ़ेंगे, यहाँ पे क्लास इलेवेंथ Arts वाले में आएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए सभी सब्जेक्ट आपका जो भी एग्जाम शेष है, हिस्ट्री का देखना है तो हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे, ज्योग्राफी, सोशियोलॉजी, जो आपको देखना है उसके सामने बने हुए क्लिक here पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे हम लोग Economics की चर्चा कर रहे हैं तो Economics और यहाँ पे क्लिक here बना है, सिंपल सा आपने को इस क्लिक here पे क्लिक करना है। सही आप Economics के सामने बने हुए क्लिक here पे क्लिक करेंगे, आपके सामने Economics एग्जाम के बारे में एक एक जानकारी प्रश्न पत्र उत्तर के साथ यहाँ पे ओपन हो जाएगा। नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, पूरा 30 में 30 का सही उत्तर है, कोई 25 यहां से आपको बना लेना है, ठीक है, और 5 आप छोड़ सकते हैं, जो मैं अभी आंसर किया आपको प्रश्न भी दिखा दिया। सब्जेक्टिव का उत्तर कैसे डाउनलोड करेंगे तो यहां पे लिखा गया सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर पीडीएफ, यहां पे डाउनलोड बटन बना है, इस पे क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए, सब्जेक्टिव का पीडीएफ यहां से आप डाउनलोड हो जाएगा। Arts वाले स्ट्रीम के जिन भी छात्र छात्राओं का Economics का पेपर है तो पूरा Economics का ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का उत्तर मैंने बता दिया। ऑब्जेक्टिव का उत्तर मैं इस वीडियो में करा दिया और सब्जेक्टिव का उत्तर तो यहां से A r carrier point dot com website के क्लास इलेवेंथ वाले सेक्शन के आके सबसे ऊपर वाले पोस्ट में क्लिक करके और Economics जहां पे लिखा है उसके सामने क्लिक here पे क्लिक करके डाउनलोड आप कर सकते हैं। और आपका किस विषय का एग्जाम सेशन नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।